JK24 से जुड़ चुके हैं आप और मैं हूं आपके साथ शिल्पा शर्मा। बेहद ही दुखद समाचार, 20 वर्षीय युवक की जान जा चुकी है। 20 वर्षीय युवक ने अपनी जान गंवा दी। फिसलन के कारण 20 वर्षीय युवक की मौत होगी। पूरी जानकारी आपके समक्ष रखेंगे। कमेंट सेक्शन पर आत्मा की शांति के लिए दुआ जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा। बेहद ही दुखद समाचार है जहां पर 20 वर्षीय युवक की मौत हो गई है, यानी कि फिसलन के कारण जो है वो 20 वर्षीय युवक ने अपनी जान गंवा दी। 20 वर्षीय युवक की मौत हो गई। आपको बता दें कि 20 वर्षीय युवक का नाम जो है वो सुल्तान बोकरा है, जो कि सन ऑफ फारूक बोकरा और रेजिडेंट हुसैन कांगन ऑफ गांदरबल का ये रहने वाला है। फिसलन के कारण 20 वर्षीय युवक की मौत हो गई, जहां पर ये अपनी बकरियां चरा रहा था और पहाड़ी से जो है यानी कि फिसलन होती है, स्लिप होता है और पहाड़ी से खाई में जा गिरता है और सुल्तान की जो है वो मौत हो जाती है। बेहद ही दुखद समाचार है। कमेंट सेक्शन पर आत्मा की शांति के लिए दुआ जरूर कीजिएगा, क्योंकि जिस तरीके से ये वाकया पेश आया है बेहद ही दुखद है। आप सोचिए कि इस समय परिजनों पर जो है वो क्या कुछ बीत रही होगी। मैं आपको बता दूं कि वह मुगल रोड के किनारे पनाड पुल के पास जो है वो बकरियां चरा रहा था, जहां पर पहाड़ी से जो है वो फिसल कर खा, गहरी खाई में जा गिरता है। पहाड़ी से फिसल कर वो खाई में जा गिरता है, जहां पर पुलिस के द्वारा जो है बताया गया कि मौके पर उसकी जो है वो मौत होगी। सुल्तान इसका नाम है और ये गांदरबल हुसैन कांगना कांगन ऑफ गांदरबल का ये रहने वाला है। बेहद ही दुखद है। 20 वर्षीय युवक जो कि अपनी बकरियों को चराने के लिए गया था और फिसलन के कारण यानी कि स्लिप होता है, पहाड़ी से खाई में जा गिरता है और उसके बाद ऑन स्पॉट जो है वो इसकी मृत्यु हो जाती है। आप सभी जानते हैं कि बीते समय काफी ज्यादा तेज बारिशों का सिलसिला देखने को मिला, तूफान देखने को मिला, हवाएं देखने को मिली, जहां पर पहाड़ी क्षेत्रों में बर्फबारी का सिलसिला भी जारी रहा। अगर कहीं कभी भी बारिश पड़ती है तो इन यानी कि इस टाइम पर जो है, इस समय पर जो है वो आप अपने बकरियां या फिर भेड़ों को चराने के लिए जो है वो पहाड़ी इलाके की तरफ जो है वो रुख ना करें, क्योंकि लगातार जो है वो इस प्रकार के मामले देखने को मिलते हैं जहां पर फिसलन के कारण जो है वो मौत हो जाती है। और देखिए किस प्रकार से जो है वो 20 वर्षीय युवक ने अपनी जान गंवा दी। इस इनकी उम्र की बात करें तो महज इनकी उम्र जो है वो 20 वर्ष थी। और आप सोचिए कि इस समय परिवार पे क्या कुछ बीत रही हो रही है। अपनी बकरियों को चराने के लिए, अपनी भेड़ों को चराने के लिए ये यानी कि बाहर निकलते हैं। मुगल रोड के किनारे पनाड पुल के पास ये बकरियां अपनी चराने के लिए जाते हैं, भेड़ें अपनी चराने के लिए जाते हैं और वहां पर पहाड़ी से फिसल कर जो है वो खाई में जा गिरते हैं। वहां पर ये हादसा पेश आता है और ऑन स्पॉट इनकी मृत्यु हो जाती है। देखिए किस प्रकार से जो है वो यानी कि 20 वर्षीय युवक जिसने अपनी जान गंवा दी और केवल और केवल फिसलन के कारण। बारिशों का सिलसिला जिस तरीके से बीते समय में काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला और कभी भी यानी कि जब भी बारिश होती है तो फिसलन के जो है वो चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं और पहाड़ी क्षेत्रों में जो है वो काफ़ी ज़्यादा यानी पहाड़ी इलाकों में जो है वो फिसलन देखने को मिलती है। तो आपके पास भी बकरियां हैं, भेड़ हैं, अगर आप चराने के लिए पहाड़ी इलाकों की तरफ रुख करते हैं तो इस समय जो है वो अब वहाँ पर रुख ना करें, वहाँ पर ना जाए। जब मौसम साफ हो जाए तो उसके बाद जो है वो अपनी बकरियों, अपनी भेड़ों को चराने के लिए जाए, क्योंकि लगातार इस प्रकार की वारदात, इस प्रकार के मामले देखने को मिलते हैं जहां पर बेहद ही दुखद रहता है। क्योंकि आप देखिए कि किस प्रकार से 20 वर्षीय युवक सुल्तान को ये अंदाजा भी नहीं होगा कि उसकी मौत हो जाएगी। वो अपनी बकरियों, अपनी भेड़ को चराने के लिए तो जा रहा है, लेकिन उसे ये अंदाजा नहीं था, उसे ये पता तक नहीं था कि वो उसका आखिरी दिन होगा। देखिए किस प्रकार से जो है वो किस्मत ने खेल खेला। बेहद ही दुखद है क्योंकि लगातार जब इस प्रकार के मामले आते हैं तो बेहद ही दुखद रहता है। कमेंट सेक्शन पर आत्मा की शांति के लिए दुआ जरूर कीजिएगा। जाते जाते मैं आपको फिर बता दूं कि 20 वर्षीय युवक ने अपनी जान गंवा दी, मौत होगी और केवल और केवल फिसलन के कारण, यानी कि पहाड़ी से जो है वो फिसल कर खाई में जा गिरता है, जहां पर ऑन स्पॉट उसकी मृत्यु हो जाती है। इस समय परिवार, परिवार का, परिजनों का जो है वो बेहद ही बुरा हाल है। उनके लिए भी दुआ जो है वो ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ आत्मा की शांति के लिए दुआ ज़रूर कीजिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।